हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो माई चैनल गुडफूड वेटल मूट, कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ कि आप सब अचे होके, आज मैं आप के लिए बहुत ही जादा स्वाधिस्ट, सौफ्ट, जलदी बन जाने वाला और बहुत ही कम तेल से बनने वाले पराठी की रैसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं, तो पराठा बनाने के लिए एक बड़े पोल में एक उबला हुआ आलो आपको ग्रेट कर लेना है, उबले हुए आलो से पराठा बहुत ही जादा सौफ्ट बनता है, ग्रेट कर लिया, अभी लेना है पान से छहला सुन, एक इंच का ग्रफ और एक हरी मेर्च को आपको दर-दरा कूट करके इसमें डाल देंगा है, अब इसमें डालना है एक छोटी प्याज, और आपको भेल सारी इसमें धनिया डालने है, अगर आपको धनिया का टेस्ट कम पसंद है तो आपको धनिया भी इसमें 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 इसमाल कर सकते हो, एक जालना है आपको धन्या पाउडर, आदा चम्माज डालना है लाल मिर्ची का पाउडर और नमक आपको अपरे टेस्ट के हिसाब से इसमें एड़ कर सकते हो अगर आपको पराठा चरपटा बसंद है तो साले चीजों को मिक्स कर लिया, अभी इसमें डालना है एक कप गहूं का आठा, गहूं की चेकाफर आप मैदे कभी इस्तवाल कर सकते हो, मैं इस पराठे को बच्चों के लिए रड़ी कर रही हूँ तो मैंने इसमें गहूं की आठे के इसमें डालना है एक कप नॉर्मल पानी ठोड़ा ठ़ड़ा करके पानी डालीए का एक बार में सारा पानी नहीं डालना है है आठा मोटा है पतला है उस पे भी डिपर्ण करता है कि आप बैटर की कसेंस निसा नीका लेंग लिचए गा उस हिसाब पारे के इस्तमाल होगा थोड़ा बहुत नम जादा भी हो सकता है तो बैटर रेडी हो गया अभी हमें पराथा बनाना है स्टार्ट करना है तो पैन को हमने हलका गरम कर लिया कैस की फ्रेम को लो टू मीडियम रखा है हलका सा सभी तरह ओल लगा दिया पैन पर अभी हमें इस में बैटर डालना है बैटर आपको बहुत जादा रही डालना है जैसे आप स्ट्फ्ट पराठे बगारा बनाते हो उसकी ठीकनत जैसे हो और ऑटने के बाथ 이제 आपको इसे पलटने के बाद इसे आपको सभी तरब से दबाते हुए हलका गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेना तो अभी आपके पराठे बिल्कुल बढ़ियाज सिंग गए हैं यह पराठे बहुत ही ज्यादा है टेस्टी भी है और बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट है बच्चों को यह बहुत पसंद आते हैं ब्रेकफास्ट के लिए सबसे एजी यह रेसिपी है और टेस्टी भी है तो मेरे घर में क्या होता है ब्रेकफास्ट में बहुत जल्दी होती है और बहुत मन्से खाते हैं और एक हेल्दी चीज भी उनके अंदर जाती है तो आप भी इस तरह से अपने पराथे रडी करिएगा आपको यह जरूर पसंद आएंगे और एक बार इस पराथे की रेसिपी को जरूर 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 ट्राइ करिएगा अगर आपको मेरी रेसिपी और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक्यू सो मुच्छ